नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का एक और नए एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं या फिर जो B A B S C B com के जो छात्र हैं, जिनकी परीक्षा सेशन 2021 और 22 के सेशन में होने वाली है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। और आपके लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाले हैं क्योंकि ये इसमें से ऐसे कुछ क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में रखे हैं जो पिछले कई सालों में कई बार रिपीट भी हुए हैं, हो सकता है इस बार भी आ जाएं। तो अगर आपको इस वीडियो को पूरा देखना है तो ध्यान से एक एक पॉइंट समझिएगा। और मैं आपकी जानकारी के लिए भी बता दूं कि अगर आप वीडियो को पूरा ध्यान समझेंगे, लास्ट तक बने रहेंगे, जो भी वीडियो होगी 10 से 12 14 मिनट की, अगर ध्यान समझेंगे तो आपके एग्जाम में कुछ ना कुछ क्वेश्चन इस वीडियो से मिलने वाले हैं। यानी कि मैं ज़्यादा तो नहीं कहूँगा कि 20-25 नंबर इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे, लेकिन 3 से 4 नंबर जो भी है वो आपके क्लियर ही हो जाएंगे। ठीक है, बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के वीडियो में जो भी हम मॉडल पेपर प्रोवाइड करने वाले हैं उसके बारे में। हम सभी को जानकारी के लिए बता दें कि B A B S C B com के जो भी छात्र हैं, जिनकी भी जो भी सब्जेक्ट है बी एस सी के, बी कॉम के, उनके भी हम मॉडल क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा हम कोशिश कर रहे हैं कि हिंदी कवर हो जाए, उसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट आ जाए, इसी तरह सब्जेक्ट वाइज हम कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे बीए हिंदी सब्जेक्ट के बारे में, यानी कि मॉडल क्वेश्चन के बारे में, जो भी उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं बीए कौन से पेपर में, फर्स्ट पेपर में। ठीक है, चलिए बात करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है आज की वीडियो में इंक्लूडेड है वो घनानंद जी से संबंधित है। इस वीडियो में घनानंद जी से संबंधित बहुत ही टॉप लेवल क्वेश्चन आने वाले हैं आपके एग्जाम में, वो मैं इस वीडियो में यानी कि पिछले सालों में जब रिपीट हो वो मैंने रखा है। हो सकता है 3-4 नंबर आपके 2-3 नंबर तो क्लियर ही हो जाएंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन है घनानंद का जन्म कहाँ हुआ था। जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम होगा वैसा कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर वो है वो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, क्वेश्चन आंसर सहित मैं वीडियो बनाता हूँ, आंसर भी बताता हूँ। ठीक है, तो इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था बुलंदशहर में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा, यानी कि घनानंद जी का जो जन्म है, ठीक है, घनानंद जी का जन्म है वो बुलंदशहर में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घनानंद जी के गुरु का क्या नाम था? वृंदावन देव, हरिनाम, नरिहर दास, कबीर दास। तो घनानंद जी के जो गुरु थे उनका जो नाम था वो था वृंदावन देव, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो बिना देरी के हम बता देते हैं, ए नंबर हो जाएगा, यानी कि वृंदावन। आप लोग टिक कर लीजिएगा, वृंदावन ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में आपके आ सकता है कि घनानंद जी के गुरु का क्या नाम था, तो वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा वृंदावन देव जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन का मतलब यह है कि तीन नंबर क्वेश्चन है कि घनानंद की प्रथम वर्ग की रचनाएं किस छंद में है? चौपाई, दोहा, कवित्त, सवैया, सोरठा। तो ऑप्शन ये सारे हैं, लेकिन जो इसमें पूछ रहा है क्वेश्चन उसका मतलब ये है कि घनानंद की प्रथम वर्ग की जो रचनाएं हैं किस छंद में है। तो ऑप्शन आपको मिली गए हैं, इसमें क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा प्रथम छंद की जो रचनाएं हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, कवित्त सवैया।
पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है, टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो में, नेक्स्ट क्वेश्चन यानी फोर्थ नंबर है कि गिरिगाथा किसकी कृति है? ठाकुर की, घनानंद की, रसखान की, देव की। ये जो सारे मैं ऑप्शन बता रहा हूँ ये सब कवि हैं और लेखक हैं, उनके ऑप्शन दिए गए हैं, जो भी राइट होगा वो आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो गिरिगाथा जो है वो श्री घनानंद जी की ही कृति है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि फिफ्थ नंबर क्वेश्चन कौन सा है? लिखा कि घनानंद किस जात से संबंधित हैं? अवस्थी, क्षत्रिय, कायस्थ, ब्राह्मण। तो घनानंद जी की जो जाति है या फिर आपके से जिससे संबंध है इनका, ठीक है, संबंध रखिए क्योंकि क्वेश्चन वैसे ही पूछ रहा है किस जात से संबंधित है, तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, कायस्थ से, ठीक है, कायस्थ जात से संबंधित है। ओके, क्लिक करेंगे हम सी पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, यानी कि छह नंबर क्वेश्चन लिखा कि घनानंद जी किसके उपासक थे? राधा कृष्ण के, सीताराम के, बुद्ध के, उपरोक्त सभी के। तो घनानंद जी जो थे वो राधा कृष्ण जी के उपासक थे, यानी कि इन्होंने जो रचनाएं ज़्यादातर लिखी वो घनानंद से इनसे राधा कृष्ण जी से संबंधित और ये राधा कृष्ण जी के उपासक थे, ठीक है, इसलिए राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, राधा कृष्ण। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सात नंबर क्वेश्चन कि निम्न में कृष्ण कौमुदी किसकी कृति है? परमानंद की, घनानंद की, रैदास की, कृष्णदास की, ठीक है। तो जो कृष्ण कौमुदी है वो श्री घनानंद जी की कृति है, इसलिए क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा घनानंद, ए नंबर, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन है कि घनानंद जी रीत काल के कौन सी धारा के कवि थे? अलंकारबद्ध के, रिक्त मुक्त के, रीत सिद्ध के, रीतबद्ध के। तो इसमें ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं। तो घनानंद जी रीत काल के, ठीक है, रीत काल के रिक्त मुक्त धारा के कवि थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्लिक करेंगे बी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घनानंद जी को अमर करने वाली रचना का क्या नाम था? कृपाकांड, सुजान सागर, बृहलीला, ठीक है, बृहलीला, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन आपको मिल ही गया, इसके ऑप्शन भी मिल गए हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सुजान सागर, यानी कि बी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इसलिए हम क्लिक करेंगे क्वेश्चन नंबर बी पे टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यानी कि टेन नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में घनानंद जी किसके यहाँ दरबार में मीर मुंशी थे? ओके, शाहजहां के, अकबर के, मोहम्मद शाह रंगीले के, जय सिंह के। तो घनानंद जी वो जो दरबार में थे, मुंशी थे, वो श्री जय सिंह जी के यहाँ थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पे क्लिक करेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं हम इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि घनानंद जी की कितनी रचनाएं प्राप्त हुई हैं? आठ, छः, दो, पाँच। तो इन ऑप्शनों में जो राइट आंसर होता है वो क्या होता है, यानी कि पाँच नंबर।
डी। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पाँच, डी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर नागेंद्र ने घनानंद के पदों की संख्या कितनी मानी है? पंद्रह सौ, सत्रह सौ, एक हज़ार सत्तावन, बारह सौ पचास। तो डॉक्टर नागेंद्र जी के अनुसार जो घनानंद जी की पदों की जो संख्या है वो है, ठीक है, कितनी है? आप लोग कमेंट में जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। एक हज़ार सत्तावन, इसलिए हम क्लिक करेंगे सी नंबर पे, ठीक है, पदों की संख्या एक हज़ार सत्तावन, C number right answer. Next question है कि निम्न में ब्रज व्यवहार किसकी रचना है? ऑप्शन मिल जा रहे हैं आलम, गंग कवि, घनानंद, वल्लभ। तो निम्न में से जो ब्रज व्यवहार है वो श्री घनानंद जी की ही रचना है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। ओके, चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और लेकिन जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है फोर्टीन, लिखा है कि अरे वीर पौने सबय और गौन बीरी, पंक्ति में गौन का शब्दार्थ क्या है? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में आपके आ भी सकता है। तो अरे बीन पौने सबय और गौन बीरी में जो गौन का शब्दार्थ है, ठीक है, वो है, ऑप्शन आपको मिल ही जा रहा है अरमान, गमन, तड़प और डी नंबर है, इनमें से कोई नहीं। तो चौदह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर गमन। गौन का मतलब शब्दार्थ है गमन, ठीक है, इसका शब्दार्थ है गमन, बी नंबर राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, यानी फिफ्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन की भावना प्रकाश किसकी कृति है? सूरदास की, रहीमदास की, तुलसीदास की, घनानंद जी की। तो जो भावना प्रकाश है वो श्री घनानंद जी की रचना है, इसलिए हम क्वेश्चन पे यानी कि क्वेश्चन का जो राइट आंसर क्लिक करेंगे वो क्लिक करेंगे भावना प्रकाश श्री घनानंद जी डी नंबर। ध्यान में रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में मिक्स क्वेश्चन आएंगे। मैं इस वीडियो में इंडिविजुअली बात कर रहा हूँ श्री घनानंद जी के बात के बारे में, लेकिन आपके एग्जाम में मिक्स क्वेश्चन आएंगे, कुछ तुलसीदास, कुछ रहीमदास, कुछ घनानंद, ठीक है, कुछ रहीमदास, कुछ भूषण जी, ठीक है, इसी तरह के और भी कब के क्वेश्चन आएंगे, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ध्यान में रखिएगा, भावना प्रकाश श्री घनानंद जी की ही कृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घनानंद का जन्म कब हुआ था? तो ऑप्शन आपको मिल गए। आपकी जानकारी के लिए हम ये भी बता दें कि घनानंद जी के जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, आपको इंटरनेट पे कुछ और मिलेगा, कोई कुछ और बता रहा है, लेकिन जो मेरे अकॉर्डिंग है, जहाँ तक मुझे नॉलेज है वहाँ तक मैं आप लोगों को बताऊंगा इस क्वेश्चन का क्या राइट आंसर होगा, लेकिन बहुत सारे मतभेद हैं बहुत सारे कवियों के हिसाब से। तो आपको मिल जाएंगे संवत सत्रह सौ अस्सी, सत्रह सौ छियालीस, सोलह सौ पंचानवे, अठारह सौ सात। तो घनानंद जी का जो जन्म है वो सत्रह सौ छियालीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है, संवत सत्रह सौ छियालीस में, इसलिए हम राइट आंसर इस क्वेश्चन का सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन नंबर बी पे क्लिक करेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं हम, सिक्सटीन हो गया। अगला क्वेश्चन है कि घनानंद का कृष्ण भक्ति संबंधी बहुत बड़ा ग्रंथ कहाँ के राज पुस्तकालय में है? बहुत ही टॉप लेवल का एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह के पूछे ही जाते हैं, हो सकता है आपके एग्जाम में इस बार भी आ जाए, तो ध्यान में रखिएगा इस क्वेश्चन को। काशी, भरतपुर, उन्नाव, छतरपुर। तो घनानंद का कृष्ण भक्ति संबंधी बहुत बड़ा ग्रंथ वो राज पुस्तकालय में है, वो कहाँ पर है, उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर छतरपुर में है, ठीक है। राइट आंसर हम क्लिक करेंगे डी नंबर छतरपुर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के उधर। और लेकिन एटीन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से आनंद घन नाम से कौन सा कवि जाना जाता? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। घनानंद, देव, कबीर, भूषण। तो राइट आंसर आपको मालूम ही होगा कि इस वीडियो में किसके बारे में बात करें, श्री घनानंद जी के बारे में बात करें, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर घनानंद, याद रखिएगा, ठीक है, घनानंद। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि निम्नलिखित में से रस बसंत, ठीक है, रस बसंत कौन से कवि की कृति है? आपको ऑप्शन मिल ही जा रहे हैं, जायसी, पद्माकर, कुंवर प्रभानंद। बिना देरी की हम राइट आंसर पे क्लिक करेंगे, ध्यान में रखिएगा। निम्न में से रस बसंत कौन से कवि की कृति है, वो है श्री घनानंद जी की, D number right answer. Next question है ट्वेंटी नंबर कि निम्न में घनानंद, ठीक है, निम्न में घनानंद की प्रेयसी सुजन कौन थी? नौकरानी, गणिका, महारानी, इनमें से कोई नहीं। तो निम्न में से जो राइट आंसर हो जाएगा प्रेयसी सुजन कौन थी, वो थी, राइट आंसर इस क्वेश्चन को हो जाएगा गणिका थी, ठीक है, गणिका, जिनको आप लोग गणिका या गणिका भी कह सकते हैं, अलग अलग उच्चारण है। बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन कह रहा है कि ब्रहलीला, ठीक है, ब्रहलीला किस भाषा में है? भोजपुरी, हिंदी, अवधी, ब्रज। तो जो ब्रहलीला है, यानी कि किस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर हिंदी में है ब्रहलीला, ध्यान रखिएगा हिंदी में, और मत सेलेक्ट करिएगा कोई लैंग्वेज हिंदी। ओके, ट्वेंटी टू, निम्न में घनानंद किस काल के कवि? बहुत ही टॉप लेवल का और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है कि घनानंद जी किस काल के प्रमुख कवि हैं। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे रीतकाल, भक्तिकाल, आधुनिक काल, छायावादी काल, और बहुत सारे ऑप्शन हो सकते हैं आपके एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा रीतकाल। श्री घनानंद जी रीतकाल के प्रमुख कवि हैं, इसलिए राइट आंसर पे क्लिक करेंगे ए नंबर पे, ठीक, घनानंद रीतकाल के प्रमुख कवि हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि ट्वेंटी थ्री, लिखा है कि निम्नलिखित में से घनानंद किस संप्रदाय में दीक्षित हुए? सिद्ध संप्रदाय में, निम्बार्क संप्रदाय में, नाथ संप्रदाय में, उपरोक्त में से सभी में। तो श्री घनानंद जी जो यानी कि संप्रदाय में दीक्षित हुए थे उसका नाम है निम्बार्क, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर पे क्लिक करेंगे, ठीक है, राइट आंसर बी पे, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि ट्वेंटी फोर क्वेश्चन पे लिखा कि घनानंद जी ने किसके सैनिकों को मार डाला था? नादिर शाह के, हुमायूं के, अकबर के, शेरशाह सूरी के। तो किसी लड़ाई के दौरान या कुछ भी कुछ भी हुआ होगा वो तो आप लोगों को इनकी जो कृति है उसको पढ़ने के बाद पता चलेगा। तो ना श्री घनानंद जी ने, श्री घनानंद जी ने जो जिनके सैनिकों को मार डाला था उनका नाम था नादिर शाह, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ध्यान में रखिएगा, ठीक है, नादिर शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि ट्वेंटी फाइव लिखा है कि घनानंद जी ने किसके कहने पर मोहम्मद शाह के दरबार में गाना गाया था? राजा के, कप्तान के, सुजान के, मंत्री के। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, एग्जाम में आ भी सकता है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव वो हो जाएगा सुजान के कहने पे गाया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, ध्यान में रखिएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि ट्वेंटी सिक्स लिखा है कि घनानंद जी की रचनाओं का वर्गीकरण कितने भागों में किया जा सकता है? सात, बारह, पाँच, दो, पाँच और दो। तो इनकी जो भाषा रचनाओं का वर्गीकरण है वो आप यानी कि जो भी क्वेश्चन का राइट आंसर मिलता है वो मिलता है दो, इसलिए राइट आंसर हम क्लिक कर देंगे डी पे। सूत्र के मुताबिक यही जानकारी मिली है कि घनानंद की रचनाओं का वर्गीकरण दो भागों में किया जा सकता है। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि ट्वेंटी सेवन लिखा कि निम्नलिखित में से प्रिया प्रसाद किसकी कृति है? तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं, इस राइट आंसर आप सभी को मालूम ही हो गया होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्री घनानंद जी, यानी कि सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा घनानंद जी। ठीक है, बढ़ेंगे ट्वेंटी एट क्वेश्चन की ओर। ट्वेंटी एट क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद के अदर लगे हैं आन करके पयान प्राण पंक्ति कब कही थी? इन्होंने जो पंक्ति थी, ये पंक्ति है या फिर आप कह सकते हैं जो भी इन्होंने उच्चारण है ये कब कहा था? विवाह के समय, घर लौटते समय, मरते समय और सोते समय। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मरते समय उन्होंने ये पंक्ति कही थी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन की निम्न में से या फिर निम्न में से घनानंद का उत्तरवर्ती जीवन कहाँ गुजरा था? मथुरा, द्वारिकापुरी, वृंदावन, काशी। तो इनका जो उत्तरा सॉरी उत्तरवर्ती जीवन था वो वृंदावन में गुजरा था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, वृंदावन। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि क्वेश्चन नंबर लास्ट है थर्टी, और भी हो सकते हैं क्वेश्चन, देखते हैं पहले ये कौन सा क्वेश्चन है। लिखा है कि थर्टी नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, कि घनानंद जी का देहांत कब हुआ था? सत्रह सौ अस्सी में, सोलह सौ पचास में, सत्रह सौ में और सत्रह सौ छियासठ में। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा घनानंद जी का जो देहांत हुआ था या इनकी मृत्यु या देहांत आप कह सकते हैं, इनका निधन हुआ था सत, सन सत्रह सौ छियासठ में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम क्लिक करेंगे डी नंबर। घनानंद का देहांत सत्रह सौ छियासठ में हुआ था। आप सभी को मालूम है इनका जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था, ये सारे आप लोगों को मालूम है कि कृतियाँ कौन सी है। सारे क्वेश्चन इनसे संबंधित मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए थे जो कि टॉप लेवल के हैं, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी संभावना है इसमें से क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाएंगे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कोई क्वेश्चन कोई कमेंट है तो बेशक आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा और हमारे Telegram चैनल पर भी ध्यान हो जाए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसमें बहुत सारी जानकारी आपको मिलेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।